प्रीवियर चितना जी में आए खाओ, बस खाते ही खाते जाओ धर्मी की क्या बात है, जब सत्मोला साथ है टेस्ट है इसका सबसे निराना, हर दिल पर जादू कर डाला, स्वाध स्वाध में जम कर खाया, सत्मोला ने खूप बचाया आने शेगलता है क्या, सत्मोला सब्सक्राइब जो मैचिंग करके महासित देंगे नमश्कार, स्वाधत है आपका डॉप स्टोरी निउस पर, मैं हूँ आपके साथ आपका हुस्तन दोस्ते ठांकर सरकार और आप लोग देख रहे हैं आपका खास कारेकरम सत्मोला प्रेजेंट सितारू की बात अचारे डॉक्टर सिंजी बगरवाल के साथ दर्शुको जैसे कि आप लोगों को बताया कि रोजाना हम आप लोगों के लिए नई-ने जानकारियां जो है बोलेकर आते हैं काफी मेहनत लगती है इसके अंदर आचारे जी काफे ढूनने के बाद, खोजने के बाद और काफी पढ़ाई करने के बाद, काफी गहन रिसर्च करने के बाद आप लोगों के लिए एक एक विशे जो है, वो हम अपने मंच के द्वारा आप लोगों के समख्ष प्रस्कूस्त करते हैं, विशे ऐसे जो आपको अंधविश्वास से दूर रखते हैं, विशे ऐसे जो को अज्ञान से ज्ञान की और ले जाते हैं और विशेय ऐसे जो आपको अंदिकार से फ्रकाश की और ले जाते हैं तौप स्टोर्य मंच का ये हमेशा लक्षे रहा है कि आप किसी चोरा की अशुवास में ना पड़े कोई भी त्योहर आप मना रहे हैं आजकल की जनरेशन खा हमें क्या लाब मिलते हैं अचारी जीन सब के विशे में आपको बताते हैं जिससे बहुत लोगों के अंदर मैं देख रहा हूं बहुत तरशुकों का खास तोर पर युवाओं का जुडाब जो है वो हमारे साथ हो रहा है उनको ये कारेकरम बहुत अच्छा लगता है उनको अ लोगो चीज को अपने जीवन में उतारते हैं और उसके सकारत्मक्र dhrs जो है वो उनको देखने को मिलते हैं तो आज हम बात करने वाले गोवरधन पूजा की जैसा कि आप लोगों को पता है हम किसी भी तोहार के विशे में जब भी चर्चा करते हैं तो उस तोहार के विशे में संपूर जानकारी आप लोगों को देते हैं वो तोहार क्यों मनाया जाता है कब से शुरू हुआ क्या कहानी है और उसको पीछे मनाने का उद्देश्य क्या है उससे आपको क्या लाब मिलते हैं आपका किस तरीके से उससे जुड़ाब है ये सारी जानकारिय हम आप लोगों को उपलब्त कराते हैं आप लोगों को बताते हैं आपको बार-बार मैं कहता हूं तो शुकूर बहुत महनत लगती है अचारे जी बहुत मेहनत के साथ, बहुत खोजबीन करने के साथ, बहुत रिसर्च करने के साथ, आप लोगों के लिए विशेशतर पर इन टॉपिक्स को लेकर आते हैं, तो ज़्यादा देरी ना करते हो, सिधा अचारे जी को अपने साथ जोड़ना चाहूंगा, मुझे पता है आप बहुत स्वागत है आपका talk story में साथ, जैमा भारती, जैशीरी राम, आप सब लोगों को गोर्धन पूजा, गो पूजा, अविश कर्मा पूजा की हार्दिक शुपकामना है, कल आपने निश्चित और से अच्छी दिवाली बनाई होगी, सभी लोग सुरक्षित होंगे, बीपावली की भी आपको पुने एक बार फिर बदाई, ये पांस दिनों को पर्व हैं, जो पांस दिन के अंदर हमें विविन देवताओ की पूजा करने का सुभागे मिलता है, साथ में विविन प्रकर के पक्मान, हर देवताओ के निवित आप लोग अपने भोजन में, अ कोई चलेंज आता और बाद में उस अंकार को छोड़ना होता है, जी को लेके में ये बात आपको बताना चाहता हूं कि इंदर को जब एंकार हुआ, और एंकार क्या हुआ कि वो हमारी धर्ती से अपने लिए भोजन ग्रहन करता था जब भोजन ग्रहन अती की मातर में पहुंच गिया और उपज नहीं हुई तो गाउवालों ने भगवान शिर्किष्ण से शिकायत की उस सम्में भगवान शिर्किष्ण बहुत छोटे थे तो उन्होंने किसी प्रकार इंद्र के पास ख़बर भेजी कि इसको बंद कर दो तो उन्होंने आंधी चलवाई तुफान मचाए लेकिन ऐसे में भगवान ने गोर्धन परवत को उठा लिया और उसके नीचे पूरे दाओं को बसा दिया उसके बाद दिबंद परकार की बाल का सामना करना पड़ा लेकिन भगवान शीक कर्ष्ण जो साक्षा नारान का उतार थे उन्होंने सब की रक्षा की लेकिन जब इंद्र को बोध हुआ कि भगवान शीक कर्ष्ण खुद भगवान विश्णु का ही रूप है तब उसने माफी नामा भरा इक सर्टिफिकेट अदालत पर जमा किया नहीं मैं माफी दे दो मैं ऐसा आगे भविशमन नहीं करूगा ऐसा क्रम आठ दिन तक लगातार चड़ा भगवान को चार पर भोजन कराया जाता तो चार पर नाष्टा कराया जाता तो इस प्रकार चपन भोग साथ और आठ दिन के लिए भगवान को लगाये जाते हैं जिसको हम लोग चपन भोग कहते हैं अगर मैं उन चपन भोग की आपको गिंतिया सुनना हो तो काफी समय लगेगा लेकिन मैं यह कहना जरूर चाहता हूँ कि यह जो परंपरा है यह परंपरा बहुती सक्तिसाली परंपरा है जो हम इस दिन इसको मनाते हैं कहते दिवाली के बात का जो रिक्तिस्थान है वो ही इस परंपरा को मनाने का सही उदेश्य पूर्ण काम है जहां पर गाय के गोबर की पूजा की जाती है गोड़न परवत बनाया जाता है गौलो की पूजा की जाती है गाय की पूजा की जाती है और दोस्तों ये तब ही हो सक कुछ लोगों के पास हो सकता है समय का अभाव लेकिन परंपराएं आभाव से जादा महत्वर होती है और अगर हम परंपरा में बने हैं तभी हम लोग आगे हैं तभी हमारी संस्कृत को जानने के लिए दुनिया के लोग जो बहुत शक्तिशाली और धन्वान भी हो सकते हैं अमारी परंपराओं की जो जागिर्ती है उसकी वज़े से भारत में शांति की ओर चले आते हैं गोर्धन पूजा नन्ने से बालक द्वारा सानाता धनम की अधार पूत्र अधार भूत सरदेव मैं गोमाता की रक्षार्ट देवराज इंद्र जैसे विरोध कर गोमाता की रक्षा और सेवा का महा पर्माना जाता है गोवर्धन प्राचीन काल में जह हजारों लागों गोमाता की सेवा और समर्दन हुआ करता था वह जगे गोवर्धन है गोमाता की सेवा के बिना हमारा कल्यान नहीं होगा आज हमारे यश्यस्वी प्रदान मंतरी गोमाता की पूझा करने की बात करते हैं लोगों ने बड़ा मजा खुड़ाया जब कहा कि इस गोबर से हम लोग बिजली पैदा कर सकते हैं कुटी दूद्य को के अंदर गो की गैस से भोजन पका याता है तो पॉज्णी एक प्रदानमत्यों ने यह का था तो कहा लगत गहाता है उन्हों तह यह भी कहा कि नाले से जो हमारे मितेल गैस निकलती है उससे भी हम लोग बिजली बना सकते हैं हम लोग उसको पॉजेटिव साइन के रूप में देखें तो हमको काफी लाब हो सकता है आज के दिन भगवाज सी कुछ चपन भोग और अंकुट महसब कराने के साथ महत्पून है गो को हरा चारा खिलाना जो को क अपने ऐसा किया है कभी अभी करके देखें आपको भी लाब मिलेगा जो मुझे जहां तक मेरी आवाज जा रही है देश के कौने कौने में और इस देश से बाहर भी मैं सभी लोगों से आधरे करता हूँ आप गाई की इस्तिती देखिये मेक्सिको जैसे देश के अंदर ज इसको बटर ऑइल कहते हैं वो विदेशों में सप्लाई करता है और वो उसकी कमाई का सबसे बड़ा माद्या में दूसरा माद्या में वहां प्रिया टन का है आप देख सकते हैं गाए कंप्लीट एक पशू में है हमारे जीवन का एक रास्ता है विचार है और आज गाई की बाद करनडा करें तो फिर हमारे जीने का अरती क्या रैजाएगा जी बिलकुल अब तो आप यह बाज यह नेचोनल वाले लोग cousins बिना रसायन का भूजन करना चाहते तो उनके लिए तो गवुका जो गोवर होता है वो विशेज बुनियादी अपूर्ति है वास्तिक पूजन तो गोवर्धन पूजन तभी होगा जब हम गाई का सम्वान करेंगे वेद बिना मती नहीं गाई बिना गती नहीं इसको नोट कर दिजे क्योंकि हमारे गरूप्रावन में लिखा है कि गाई की पूछ पकलकर हम भावसागर से पार जा सकते हैं भावसागर गहां नहीं को जोब सेवा की सफत्रना लेने का दिन है डोपार ना बस बन सकोग सैंस्ति वाप लेटा कर भी बाएं लेकिए व हुए हैं हम लोग और चपन्भोग की जहां मैं आज आपको जरू चपन्भोग आपको बता देना चाहता हूं कि वो चपन्भोग है क्या नंबर एक है भात इसको भक्त बोलते हैं दूसरा है सूप यानि कि दाल दीसरा है प्ले चठनी चौता है अवले शर्वत नंबर पांच बलका यानि कि बाटी नंबर चे है एक्शू शेर्णी मुरब्बा ये संस्क्रत के शब्दों को हिंदी में परिवादित करके मैं आपको बता रहा हूं नंबर साथ है साधिका यानि कळी आठवा ददी काक्चा दई साक की कळी जिसके अंदर सब्जी डालके कळी बनाई जाती है आप तो बेंगॉल से हैं आपके या बंगाल में बहुत बनाई जाती है ये सब्जी डालके कळी बनती है रही और सखणी सीखनी इसके अलावा दस्वात तिर्पोण शक्रा युक्त जिसके अन्ना मीठा हो ग्यारवा परिशिस्ट यानिगी पूरी बारा सत्पत्र खजला इत्ता मोटा हमारे नौचंदी में मेरिट में नौचंदी लगती है नौचंदी में खजला देखने को मिलता है मेरा का बनता है जी जी इसको कैचियर स्पोर्ट्स मेरट को मिलिया है जी और बटक यानि की बड़ा खायाओ का दाई सोटका आपने जी जी मदूसी इस बड़ा नाम बड़ा खास नाम है सुबह नाच्टे में खा सकते जिसको मठरी बोलते हैं फनी का यानि की फैनी दपूर नारी लॉंग की पूरी जी चौला हम लोग तो चौला होना इसी नाम से लेते हैं जिसे पूह भी कहते हैं सुधा कुंडी का जलेवी हमारे सुबह को आप नाच्टे में जाएंगे तो 20 रूपर में 25 में पेज बल जाता है पूली और जलेवी से आज भी बढ़ जाता है धरत पूरी मेसू वायूपूर रस्कुला चंद्रगला पगी हुई जानिकि उसमें बक्कर में डलीवी और चक्राम मालपुआ खंड मंडल खुर्मा गोधूम डलिया परीखा और सुफला धड़ा सौंफ युक्त जिसके रना सौंफ होती है दढ़ी रूप विसरालू मोदक लड़ू साग जो ये मेथी ब बनाते हैं सोधान अधानी अचार मंड का मोथ पायस खीर जनरली केरल में अपने नाम जोना होगा पायस का ये है खीर दधी बंकार में चलती है ये हां हां है गोध्रत कायका घी हैंग पीनक मक्षन मंडुली मलाई कुपी का रबली परपरव पापरव शक्तिका सीरा सीरा वो होता है जो चाष्णी का होता है चाष्णी को सीरा बोलते है लसी का लसी सुवत संगाय यानि मोहंग सुफला सुपारी सिता इलाइची और तानिस वह फल विबिन परकार के जो फल होते है इसके अलावा तामूल पान मोहन भूग जो भगवार अश्कुला टाइप का होता है इत्ता वड़ा फीले रंग का होता है लवण नमक कशाय जिसके अंदर करेले को बोलते हैं हमारे यह कशाय जिसमें कलवाट होती है मदुर मदुर मिश्री को बोलते हैं तिर्क तिल से बनेवा भोजन कुटू कुटू आपके बड़तों में आपने देखा होगा और अंत में अमल जिसके अंदर अमली हो खटा हो इस प्रकार चपन्भो भगवान शरीक रश्कुत को अरपित करने का प्रावधान है जे कहते हैं मिठाज से शुरूर करके अमल पे जाके खत्म करना ही इसका सबसे बड़ाज चरीट को फिटर रखने का उपाय है आखिर में होटलों में मिलता है, नीमू पानी मिलता है, कुछ लोग आध दो लेते हैं, कुछ लोग पी लेते हैं, तो वो उसी चीज़ से जमान देते हैं दोस्तोव में आज का मतलब यह है कि गौव सेवा बारत के रिद्धि शिद्धी ऊस्समरेदी की सबसे अदर चले जाना यही एक परमपरा हमारे देश की है और ऐसे देश में जनम लेके मैं सच में अपने उपर ब़ा फक्र मैसूश गरता हूँ और आगे क्या बोलते हैं सरकार में फिर उस पे आपसे चर्चक जी अचारे जी बहुत-बहुत धन्यवाद अचारे जी इतनी पैतरी जानकारी आज गोवर्धन पे दर्शकु को देने के लिए उमीद है आज दर्शकु का पूरी तरीके से ग्यान वर्धन हो गया होगा गोव हमारे पास चारे जी आये ते कुछ सवाल पर्श्रीम बंगाल से भी है और कुछ सवाल हमारे पूर्वान चल से भी है सबसे पहले बंगाल के लिया हो बंगाल के से बलाँग करते हैं बंगाल के लिए पहले आप जी सवाल ये आया है अचारे जी कि वहां गुछ लोह li hire बेजा एक हमे प्रतीः जीने भेजा प्रतीः बिंगॉष जी जाती है जिए नॉर्मली जो हमारे इस तरह नॉर्ट इंडिया में लक्षमी पूजा और विष्करमा पूजा जो मनाए जाती वो दिवाली और दिवाली के अगले दिन मनाई जाती है तो वो जानना चाहते है कि ये मतलब इस तरह से ये गैप कैसे है तोवारों के बीच में कि कुछ जवाहों पर पहले मनाई जा लिए कुछ में बाद में देखिए देश काल पात्र हमारा जो देश है वो दो जगह पर बटा हुआ है सूरिय और चंदर हम लोग उत्री भारत के अंदर या मद्दे भारत के जो लोग हैं वो चंदर वंशे चंदर को आगे रखके पूजा करते हैं लेकिं जो लोग सूरिय की पूजा करते जो आपका बेंगाओल है वो इस्टन देश है तो वहां पर सूरिय को देखके गणना की जाती है इसलिए आपके लक्ष्मी पूजा सरस्थी पूजा विश्कर्मा पूजा हमारे से 15 से 18 दिन पहले पढ़ती है तो मनाई जाती है अर देखके पूजा की जाती है यह इसका उत्तर है जी अचारे जी बहुत बहुत धन्यवाद उबीद है प्रतीक जी आपको आपके सवालों के जवाब सुर्य मीच में आ जाता है जी इस समय सुर्य मीच में आ जाता है हमारे से बहुत जादे होशार है पेंगॉल के लोग वो स पूछना शुरू कि यह इतना गैप क्यों रहता है तिवारों में लगों के यहां पहले हो जाती है हमारे यहां बात में होती है तो आज उमीद है तरशकों के मन के भी यह सवाल जो है उनके उत्तर आप लोगों को मिल गए होंगे अचारे जी ने आपको बता दिया आज अचा क्योंके गूड रहसे पर बात करेंगे और आज उन दर्शकों के मैसिज मैं आपको बताऊंगा वो लोगों की शिकायत भी रहती कि आप लोग अमारा नाम नहीं लेते हमारे मैसिज पढ़ते नहीं है आप हमारे मैसिज के जवाब नहीं देते तो आज हम जो समय है लास्ट आज हम आपको देंगे आपका नाम भी लेंगे तो सबसे पहले मैं अचारी जी आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक बात मिर्ट्व के बूड रहसे पर थोड़ा सा दर्शकों का मार्ट दर्शन करतीजिए देखिए वैसे तो ये बड़ा पेचिदा है मिर्ट्व के जो रहसे है इसको तो मिर्ट्व के बाद ही पता चलते लेकिन आपने कहा है तो इसको जुरूर बताऊँगे जी आप जोने सुनके बड़े हैरान हो जाओगे प्रतेक व्यक्ति अलग लग इंद्रियों से मरता है हंस आँखों से उड़ा किसी भी मिर्ट्व कान से हुई यानि कि कभी मिर्ट्व आँख से होती है तो कभी कानों से होती है किसी की मिर्ट्व मुह से होती है मुह खुला रह जाता है और अधिक लोगों की मिर्ट्व जनेंद्र से होती है यानि कि जहां से बच्चे की उत्प तो ऐसे लोगों भी अपने आप में होते हैं, उनके उपर नहीं जा पाते हैं, उनकी जिन्दगी यहीं हो गई है, जिस इंदरी के पाद, जिस गई है, उसी इंदरी से मौत होगी, और सारी रूप से हम मर्गट में ही जाते हैं, यार था, किसी भी रूप में हमारी मौत हुई हमें जाना मरगटी होना होता है चाहे हम लोग किसी भी जाती में हो मरदें के बाद सबकी गती एक सी होती है लेकिन इससे मिलता बहुत कुछ है बहुत कुछ खो जाता है बहुत कुछ पा जाते है किसी को तो उसकी कपाल करिया करते है तो उसका सिर्ट तोड़ते हैं वैसी प्रतीक है समाधिस्त व्यक्ति की मिर्ट्य उस तरह होती है जिस वो समाधी के रूप में ही उसका सहचक्र चुरू होता है और उसे समाधी के रूप में ही धर्ती के अंदर दवा दिया जाता है जननंद्रिय सबसे नीचे का दौर है जैसे कोई अपने घड़े नाली में से परवेश करके बहार निकले जैसात सबसे नीचे का दौर है वह स्रिश्टमदार है जिनकोट कान से आँख से उती है ब्रहमान से होती है वह सर्श्टमद क्एलाती है जि Français जिसे जिनंद्र से मौत होती है, वो देह से जोड़ता है, उसका परिशानी का कारण होता है, निमनिस्तर को प्राप्त होता है, और सहसास्त्र आत्म से जो लोग समादिस्त हो गए हैं, उन्होंने ध्यान को अन्भव किया है, जो जितित्त को उपलद हुए है, उनकी मिर्तु स हैं आपस्ट होती है आंकों से उस प्रतीक में हम कभी भी कपाल क्रिया करते हैं मरगत ले जाते हैं बाप मर जाता है तो बेटा लख़ई मार कर सिर्ट तोड़ देता है मरे मराय का सिर्ट तोड़ना है प्रांग तो निकली चुके हैं हमें यह सब धाना है सब सोचना किसी को कपाल के लिए भी बोलते हैं जी अब आगे तो आगे कहते हैं हम लोग इसके लिए अब कहाएं के लिए दरवाजे खुर रहो अब तो निकलने का वो कोई भी जगा नहीं है जहां पर प्रतिक अवचारी का आशाय कर रहा बेटा भी बाप सहचरे से मरे बाप किसी भी मरे मर तो चुका ही है प्रांट तो निकाल चुका है अपने लेकिन हमारा धर्म कहता है कपाल के लिए सनातन धर्म की वो मिशाल है कि बाड़ी के अंदर आत्म का कोई भी हवा ना रह जाए कि दुवारा उसकी मुक्ति ना हो पाए अतार मौत के बाद ही दूसरा जनम मिलता ह है मौत हो जाए तो शरीर हमारी आत्मा शरीर बदल लेती है आत्मा अजर और अमर है ये कभी नहीं मरती जे अब आप को होगे आपके मन में विचारा आएगा कि इत्ती जन्संक्या कैसे बढ़ गई तो दोस्तों जब से हमारे संसार के अंदर वरक्ष कटे हैं तब से हमारे जन्मत संग्र हो गया क्योंकि हमारे हाँ जो पेल है जो वरक्ष है उसके अंदर भी आत्मा रहती है और जब हम जादे वरक्ष काट चुके हैं तो हमारी आत्माओं को बल मिलाया और वो इंसान के रूपे इस धर्टी पे पैदा हुई गी है जो वरक्ष गंडे रहते थे उ औरों को फल देते थे जो फल देने वाले वरक्ष है वो इस्तरी बने जो फल नहीं देते थे वो पुरुष बने क्योंकि जीवन में देने वाली तो खाली इस्तरी है पुरुष तो बहुत कमी दे पाता है पुरुष तो वहीं दे पाता है जो यहाँ तपने के लिए आता है तो यही सारी बात है, जीवन भर उनी रूप और रंगों में ही अपने को तलाशो, अपनी खोज में किसी ने किसी अच्छी चीज को शामिल करो, तो आप भी इसी धर्ती पे बार बार आने के जंजट से मुक्त हो सकते हो, जो लोग संसाल को कुछ देते हैं, चाहे वो ग्यान चाहे वो यहां ही से कमाया हुआ धन दे, माता पिता को सेवा भाव दे, बच्चों को क्रिया दे, कल्प दे, सोच दे, आयाम दे, देजभक्ती रे, ऐसे लोगी सदाचार की जिनिगी जीने के बाद मुक्ष गामी होते हैं, और यही आत्मा यदि तरप्त हो के धर्ती से जा मैंने आपको गरून के बारे में बताया था, जो लोग गरून पाठ करते हैं, वो इस चीज़ को जानते हैं, कि नौ महीने मा के पेट में जो बच्चा रहता है, वो क्या-क्या सोच के दुबारा जनम लेता है, किस-किस परेशानी में मा जिन्दा रहती है, किस-किस परेशा वो सनातन धनम का हर माता पिता अपने बच्चों से कहता है, जूट वकड बोला, बटा सतकरम करना, चाहिए माबाप के त्हीप आपी हो जाएं, लेकिन अपने बच्चों से हमेशा अच्छे करने की शिक्षा देते हैं, और वो अपेक्षा भी करते हैं, कि उनके बच्चे माता का अपने कुल का नाम रोशन करें तब ही तो मिर्तिव सार्थक होगी जरती पर राजा हुआ है इस वर उसे जाना तो होता ही है जी बिल्कुल और सरकार मिर्तिव अटल है अपने उसने आना ही आना है अपने समय पर आती है संधीपन दिशी ने भगवान श्रीक कर्ष्ण को ये उपदेश दिया था कि तुमारी गुरु माता तुमसे अपने बच्चों को मांगेगी तो कि उसके साथ बच्चे यमने ले लिये हैं तो भगवान श्रीक कर्ष्ण कहते है गुरु दे मुझे क्या करना चाहिए बोले कर दिया भगवान श्रीक के ला सकता हूं तो निती है मैं तुमारा नहीं बन सकता क्या तो तुम तो नारायन हो तुम सब कुछ कर सकती हो मुझे इस से आदा और क्या मिलेगा कि मेरे पुत्र नाराण के रूप में उपस्तित है लेकिन मुझे एक बार दिखा तो दो भगवान शिर कश्न फिर कहते हैं मा मुह माया में अभी भी में संधीपन की पत्री होके भी मुह माया में हो चलो मैं तो मैं बच्चों के दर्शन दिला सकता हूं लेकिन मैं उनको लोटा नहीं सकता यह मेरे अधिकार में नहीं है यह यम के अधिकार में जिसके अंदर में हनन नहीं कर सकता है और आज का जो दिन है आज उसी बात का दिन है क्योंकि इस सिक्षा के बाद ही भगवान शिर कश्न ने गुंकुल को बिन्नावन को छोड़ दिया था और कंस की मौत के लिए मत्रा में पधारे दे आज के बाद ही वो संदीपन वाली बात क्रियांत होती है यह वो देशे जहांके चप्पे चप्पे में शुर्ब बसता है जे मुझे बड़ा फक्र होता है सरकार जब मैं यह बात कहता हूं मेरे रॉंपे कड़ों हो जाते कि मैं भारत की धर्ती में पैदा हूँ और बार बार यही जनम ले जिस दर्ती में जनम हुआ है यह वास्तम में अलोकिक है जी जी अचारे जी बहुत बहुत धन्यवाद अचारे जी इतनी बैतरीन जानकारी रित्यू के गौड रहसे विगूड रहसे पर देने के लिए दरशुकों को आज उमीद है दरशुकों को हमारा कारेक्रम बहुत प मिली है क्योंकि समय की थोड़ी सी पावंदी है लेकिन आप लोगों के जो मैसेजिस हमारे पास आये हैं उनके जवाब आज हम जरूर देंगे आप लोगों की शिकायते भी दूर करेंगे अचारे जी हरियों शर्माजी लिखते हैं उन्होंने भेजा है कि उनकी नौकरी नह अमें उपाय बताए उनकायों को करने के बाद मेरी नौकरी लग देई तो हरियों शर्माजी आपको भी बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत आभार आपका कि आपने चीजों पर विश्वास करके उनकायों को किया और आपको उसके सकारत्मक परिणाम जो है वो है कि करियर को लेकि उन्होंने पूछा था उनका स्पोर्ट्स में खेल कूद में काफी अच्छे थे वो तो उनका स्पोर्ट्स स्पोटे से एड्मीशन हो गया है और उनको अब मतलब नैशनल लेवल के लिए वो त्यारी कर रहे है तो उन्होंने का कि अचारे जीने जो हमारे लिए भेजी है उन्होंने का कि काफी अच्छी तरीके से आचारे जी जो है चीजों को बताते हैं और बहुती सटीक तरीके से एक बैज्ञानिक फॉर्म में बताते हैं किसी भी तरीके का कोई अंद विश्वास आप लोगों के कारेकरम में नहीं दिख पाता है अगला म दो हैं डाइनियर क memb देंद आशाए बर्शाक सिंग्जी ने भेजआ य हैं जी Worksakky यह कि की पानिस हैं जो म मा काली का अ कर दार है जिसमें शेय। पगवान उनके पैरों के नीचे आ गए थे तो वो कहानी वर्षाद सिंग जी सुनना चाहती है वो कहती है कि अगर आप वो कहानी एक पार हमें सुनाए तो हमें काफी अच्छा लगेगा जब भी मौका लगेगा मैं ऐसा जरूर करूगा कि हाला कि बहुत चोटा मुह है मेरा म आता महाकाली की मैं कैसे कोई चर्चा कर सकता हो लेगी फिर भी जब भी मौकाम मेलेगा मैं उसके बारे में आपको ज़रूर बता हूँ अकाष कुमार जी ने आचायरे जी लिखा है कि वो साधना के विशे में जानना चाहते हैं कि जो साधनाएं होती है वो कितनी सटीक होती है और कैसे की जाती है कितना समय लगता है क्या गुरू की आवश्क्ता होती है साधना जो है उसका जाहाब तो मैं भी देता हो साधना बिना गुरू के करनी भी नहीं चहिए और भी नहीं सकती। साधना साधक के ओपर пред still करती। साध जी साधऑ कैसा है जब गुर Fen snoda कोई जी अचारे जी तो आकाश कुमार जी बहुत बहुत धन्यवाद हमें अपने प्यार भरे संदेश भेजने के लिए मनु प्रजापती जी लिखते अचारे जी राज़कूर गुजराथ से इन्होंने हमें अपना पहले सवाल बेजा था अपनी डेटव बच के साथ कि ये महनत क अधर रहे और सरकारी नौकरी के एक्जैम में सफलता है नहीं मिल पा रहे है तो अभी राजस्तान में जो टीचर्स के लिए एक्जैम हुए थे वो इन्होंने क्लियर कर लिया है तो इन्होंने धन्यवाद भेजा है बहुत सारा कि आचारे जी का बहुत-बहुत इन्होंने मांगा है तो अचारे जी ये कुछ दर्शकों के फीडबैक्स हमारे पास आयते कुछ जवाब आयते हैं हलांकि मेल की लिस्ट अभी बहुत लंबी है अभी लोग लगातार जो है कमेंट्स कर रहे हैं और कुछ लोग नहीं-णही कहानिया भी सुनना चाते है धर् काले हमें चीजों का नहीं पता था लेकिन अब हमें लगता है कि हमारादरं काफी राजीन है और काफी पूराणा है और हमें अपनी संस्क्रति के साथ जुड़े रहना चाहिए जैसे कि भाकी धर्मों के लोग भी अपनी अर्स प् psychologist मेसिज़ आपके लिए और टॉस्टों नियूस के लिए आज दर्शकों की तरफ से आया है। तब हम कोशिश करते हैं कि आप लोगों के जो है messages का हम जवाब जरूर दे तो एक बार फिर से दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद इतने बहुत बहुत धन्यवाद इतनी वैतरी जानकारी देने के लिए युवाओं का मार्प दर्शन करने के लिए उन्हें अपनी जड़ सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए देखते रहें सब्सक्राइब की बाद अचारे डॉक्कर संजीव अगरवाल के साथ धन्यवाद कि जितना जी में आए खाओ बस खाते ही खाते जाओ धरनी की क्या बात है जब सक्मोला साथ है टेस्ट है इसका सबसे निराला हर दिल पर जादू कर डाला स्वाद स्वाद में जम कर खाया सत्मोला ने खूप बचाया जितना जी में आए खाओ बस खाते ही खाते जाओ धरनी की क्या बात है जब सक्मोला साथ है टेस्ट है इसका सबसे निराला हर दिल पर जादू कर डाला स्वाद स्वाद में जम कर खाया सत्मोला ने खूप बचाया पाने शिगलता है क्या सत्मोला सत्मोला वीवीव वीव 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 स्वाद सेंट मसी्व